क्या आपको पता है कि सबसे जल्दी तरीका क्या है अपने स्लेबस को खतम करने के लिए तो आज ही ये विडियो इसी टॉपिक पर है इस सवाल का जवाब क्यों ना हम उनी से पूछें जो पढ़ाही में काफी अच्छे हैं और जिन्होंने सबसे डिफिकल्ट एक्जाम्स क्लियर किये हैं तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कैल न्यूपोर्ट को कि वो इसके बारे में क्या बोलना चाहते हैं कैल अपनी बुक कैल अपनी इस बुक में बोलते हैं कि हमारी बुक में जितने पेजिस होते हैं हमारे पास उने पढ़ने का कभी भी पूरा टाइम नहीं होता और अगर ये सीक्रेट स्टूरेंट्स को पता चल जाएं तो आप में से कई स्टूरेंट्स ये बोलेंगे पर ये कैल न्यूपोर्ट है कॉन और हम इनकी बात पर विश्वास क्यों करें तो कैल ने दुनिया के वन अफ दे बेस्ट कॉलेज़ेज MIT, Massachusetts Institute of Technology से पढ़ाई की है और अभी ये Georgetown University में Computer Science के Associate Professor है तो आप इनकी ability पर तो शक ना कीजिए अब हम में से कई लोग ये बोल सकते हैं कि सर ये तो foreigner है, इनका syllabus pattern different है इसलिए strategies भी different होंगी और क्या ये हमारी Indian education system में follow होंगी तो पहली बात तो ये है कि ऐसा कुछ नहीं है हमारा cultural difference हो सकता है लेकिन human psychology और human की learning abilities सब सेम है लेकिन फिर भी हम एक Indian example ले ले लेते हैं ये दीपक रावत सर है IAS, District Magistrate हरीद्वार, उत्राखंड ये भी competitive exams की त्यारी के लिए ये ही recommend करते हैं कि less is more यानि उतना ही material पढ़ें जितने की requirement हो क्योंकि जितना ज्यादा material हमारे पास होगा उसे देख देख कर ही हम काफी stress में आ जाएंगे क्योंकि वो हमसे कभी भी खतम तो होने वाला है नहीं इसलिए do not study all the material that is given एक बाद याद रखें कि less is more मेरी सला means देने वालों को इतनी है कि आप घिरे हुए material से इगनू का material है इंटरनेट पे material है तमाम coachings हैं तमाम guides हैं आपको जादे से जादे जो answer लिखना होगा कितना होगा हो सकता है dice of words का हो मेरे time पे तो means में इतने लंबे answer रुभा करते थे हो सकता है 300 का हो लिमिटेड हो और आपके answers की quality अच्छी हो तो हमेशा याद रखिएगा Less is more Thank you एक और example ले ले लेते हैं Roman Sani का Roman Sani ने AIMS All Indian Institute of Medical Sciences से MBBS की हैं और IAS भी crack कर चुके हैं Roman बोलते हैं कि एक साल में हम 5000 पेजे से जादा नहीं पड़ सकते तो इसका मतलब है कि आपको अपने material को कम करना पड़ेगा चाहे एक्स्ट्रा बुक्स को डोनेट कर दो या फिर रदी वाले को दे दो क्यूंकि अगर हमने अपने पास कुछ एक्स्ट्रा ही material रखा है तो वो हमारी मदत नहीं करने वाला बलकि हमारी anxiety और stress level ही बढ़ाएगा इतनी सारी किताबे रखते क्या करो इससे पहले कि हम देखें कि हमने कौन से slabors का portion को पढ़ना है और कौन से slabors के portion को छोड़ना है पहले हम इस बात को detail में समझ लेते हैं कि why covering less slabors will give you more marks actually reality में सिर्फ less slabors ही आपको जादा marks नहीं दिला सकता बलकि less effort भी आपको जादा output दिलवा सकता है इसको अच्छे से समझने के लिए हम इस principle को समझ लेते हैं जिसे 80-20 principle कहा जाता है या फिर Pareto's principle यानि कम effort लगाके जादा कैसे achieve करें तो क्या है ये 80-20 rule जिसकी तरफ सब इशारा कर रहे हैं actually ये 100 साल से भी पहले उसे study कर रहे थी और उन्होंने notice कि 80% पैसा और जमीन 20% लोगों के पास है और उन्हें लगा वाओ ये तो बहुत amazing pattern है फिर बाद में जब उन्होंने इसी principle को और field में देखना शुरू किया तो उन्हें पता चला कि ये principle तो हर जगा follow होता है यानि कम चीजें करके भी आप ज़ादा अचीव कर सकते हैं जैसे 20% movies box office में 80% कमाई करती हैं आप 80% time अपने 20% कपड़े पहनते हैं 80% लोगों को dictionary के सिर्फ 20% शब्दाते हैं और actually में यही required है 20% criminals 80% crime करते हैं दुकान में पड़े होई 20% products ही 80% sales करवाते हैं 20% car drivers की वज़ा से ही 80% accidents होते हैं 20% students ही 80% exams clear करते हैं और हम अपना 80% time अपने 20% दोस्तों के साथ ही गुजारते हैं In short आप कोई भी field ले लो चाहे वो आपकी studies हो या फिर आपकी personal life majority of चीजें आपकी minority of actions पर depend करती हैं अगर हम इसी principle को किसी और angle से देखें तो हम कह सकते हैं कि हर चीज equally matter नहीं करती इसी principle को the one thing book में भी बताया गया है ये एक सबसे बड़ा जूट है जो हमें बचपन से बता दिया जाता है कि हर चीज बराबर है क्या आपका movie देखने का decision या फिर बिमार parents का ध्यान रखने का decision बराबर है नहीं क्या आपकी पांचों उगलियां बराबर है नहीं क्या हर profession बराबर है जो आपको equally income कमा के देगा या फिर society में respect देगा नहीं क्या आपके हर teacher की qualification बराबर है और उनके पढ़ाने का style बराबर है नहीं इन शॉर्ट हर चीज डिफरेंट है कई चीजे ज़ादा important है और कई कम important और ये principle आपकी studies में भी use होता है exams में majority of questions minority of topics से पूछे जाते हैं अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि exactly 20% of the syllabus से आपसे exactly 80% questions पूछे जाएंगे लेकिन मैं आपको ये पूरी conviction से बोच सकता हूँ कि almost 40-50% topic से आपसे 70-80% questions पूछे जाएंगे यानि आपका आदा syllabus जादा important है अगर आप ये चीज समझ गए हैं तो अब हमारी success अब इस बात पर depend करती है कि क्या हम में ये skill है कि हम वो 40-50% syllabus select कर सके जिससे हम आसानी से exams में दिये गए almost 80% questions के answers दे सके अब इससे पहले कि मैं आपको suggest करूँ कि कैसे हम वो syllabus का most important section select करें पहले मैं एक confusion को clear कर देता हूँ जो maximum students के मन में होती है और वो ये है कि हम मैंसे कई लोग इस thought को भी अपने mind में नहीं लाना चाते हैं और डर जाते हैं कि क्या हम syllabus का कुछ portion ही छोड़ देंगे तो ये डर एकदब normal है मुझे भी पहली बार ऐसा ही लगा था तो अब सवाल ये आता है कि इस thought से जो डर लग रहा है उसका क्या करें तो इसके लिए मैं आपको suggest करूँगा कि हम खुद को समझाएं कि हम syllabus का कुछ portion नहीं छोड़ेंगे बस syllabus को खतम करने का sequence थोड़ा change कर देंगे यानि सबसे important syllabus का portion सबसे पहले खतम करेंगे और उसके बाद rest of the syllabus In short, सिर्फ learning sequence चेंज करना है कुछ छोड़ना नहीं है तो अब next आता है कि syllabus का सबसे important section कैसे select करें वैसे तो ये skill practice के साथ आती है जितनी जादा आप classes attend करते हैं जितने जादा आप tests देते हैं उससे ही आप में ये skill आती है कि important क्या है फिर भी कुछ general tips हैं जिने use करके आप अपनी books का सबसे important portion ढूंड सकते हो तो सबसे पहले टिप आती है कि सिर्फ syllabus पर concentrate करो अगर आप board exams या किसी competitive exams की त्यारी कर रहे हैं तो कभी भी syllabus के बाहर के topics को cover ना करें अब हम में से कहीं लोग ये कहें कि कि sir हमने देखा है कि out of syllabus भी questions पूछे जाते हैं तो इसके लिए यही answer है कि अगर आते भी हैं तो हमने उस portion पर concentrate करना है जहां से जादा questions पूछे जाते हैं ना कि syllabus के उस portion पर जहां से तीन साल में एक बार कोई question पूछा गया है अगर हमने defined syllabus को खतम करने से पहले ही out of syllabus चीज़ें कर देते हैं तो वो exam point of view से completely useless है और हम अपने competitor से exams होने से पहले ही पीछे हो चुके हैं नेक्स टिप आती है कि last years के questions करें यह सबसे बड़ा feedback है जो आप ले सकते हों अपने exams का सबसे important portion ढूणने के लिए आपकी judgment गलत हो सकती है कि किस subject का सबसे important portion कौन सा है लेकिन अगर आप हर एक topic या chapter खतम होने के साथ साथ उस topic के last 10 years के questions करते हों तो एक pattern ढूण लोगे और आपको exactly पता चल जाएगा किस labels का सबसे important part कौन सा है जिससे questions पूछे जा रहे हैं अब अगर आप board या competitive exams की त्यारी कर रहे हैं तो last years के questions जो पहले से ही chapter wise दिये गए हैं उन्हें market से खरीच सकते हैं या online download कर सकते हैं या फिर अगर आप school में हो तो library से या senior से questions paper माँग सकते हैं और उन्हें chapter wise categorize करके prepare कर सकते हैं next step आती है कि school tests को दो हमारे teachers या professors जिने बहुत सालों का experience है ये जानते हैं कि syllabus का सबसे important part कौन सा है इसलिए जब हम school test या college test देते हैं तो उसमें आपको syllabus के important questions ही मिलेंगे next आता है कि एक अच्छे institute के mock test join करो अगर हम किसी competitive exams की त्यारी कर रहे हैं तो अपनी field के पिछले 15-10 साल के toppers के interviews पढ़के हमें पता चल जाएगा कि toppers ने कौन से institute से mock test दिये हैं बस हमें भी उसी institute के mock test देने हैं mock test आपका final exam नहीं है इसलिए अगर आपका syllabus खतम नहीं भी है तो भी आपको mock test देने हैं और घर आके उन्हें analyze करना है कि किस topic से जादा questions पुछे जा रहे हैं अगर हम अच्छे institute के mock test दे रहे हैं तो बहुत जादा chances हैं कि हम उन्हें solve करने के लिए सबसे जादा important section ही prepare कर रहे होंगे तो दोस्तों इस video में हमने देखा कि हर चीज equally importance नहीं रखती है ही कहता है कि majority of results आपको minority of task करने पे ही मिलेंगे और फिर हमने अपने slabers का सबसे important part जानने के लिए चार methods देखे थे जिसमें पहला था कि अपने slabers से extra portion को तब तक न चुएं जब तक आपने एक बार पूरा slabers खतम ना कर दिया हों और एक बार revision कर ली हों वैसे मेरे opinion में extra कुछ भी ना करें उससे better वो time, दोबारा revision या mock test देने में invest करें हमने दूसरा method किया था कि last year के questions तो आपको करने ही करने बढ़ेंगे क्योंकि ये सबसे बड़ा compass है कि आप अपने goal की तरफ ही effort कर रहे हैं या किसी useless direction में हमने तीसा method देखा था कि school test या institute के college test देकर भी आपको idea मिल जाता है कि slabers का सबसे important portion कौन सा है fourth method था कि आप last year के toppers के interviews देखें और अगर किसी particular institute से काफी सारे toppers ने mock test दिये हैं तो हमें भी उसी institute के mock test देने हैं सबसे पहले उन concepts पर focus करें जिससे सबसे ज़्यादा questions पूछे जाते हैं और एक बार अगर आप उस portion को खतम कर देते हैं तब आप बाकी slabers के portion या concepts पर focus कर सकते हैं